क्या आप भी सिक्स टू सेवन लाख के बजट में एक ऐसी hatchback ढूंढ रहे हैं जो पावरफुल भी हो, जिसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी भी हो और साथ ही साथ वो अपने सेगमेंट की बेस्ट ड्राइविंग डायनेमिक्स के साथ आए? तो आपने ford Figo का नाम जरूर सुना होगा, जो कि इन सभी क्वालिटीज के साथ आती है। अब फोर्ड ने इतनी अच्छी गाड़ी बनाई तो कस्टमर्स ने बोला कि यार ये गाड़ी पावरफुल तो है और अच्छे ड्राइविंग डायनेमिक्स के साथ भी आती है, बट काश इसका ग्राउंड क्लियरेंस भी थोड़ा ज्यादा होता तो हम इसके पावरफुल इंजन का यूज कर सकते थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग में भी। तो फोर्ड ने बोला लो भाई आपकी ये विश भी हम पूरी कर देते हैं। तो फोर्ड ने Figo के प्लेटफॉर्म पे ही लॉन्च कर डाली एक क्रॉसओवर जिसे हम Freestyle के नाम से जानते हैं। एंड मजे की बात तो ये है कि करंटली Freestyle सेगमेंट की अपनी अकेली गाड़ी है, मतलब कि कोई इसका राइवल नहीं है। तो इसका डायरेक्ट जो कंपटीशन होता है वो इसके hatchback वर्जन Figo से ही हो जाता है। अब Figo अच्छी है या फिर Freestyle, ये सिर्फ आपकी प्रायोरिटीज पे डिपेंड करता है एंड उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनानी पड़ेगी बाद में। बट आज हम इस वीडियो में देखेंगे Freestyle के कुछ Pros and cons, जिसे जानने के बाद आप अपने प्रायोरिटीज के अकॉर्डिंगली खुद डिसाइड कर पाएंगे कि ये गाड़ी आपके लिए परफेक्ट चॉइस है या फिर नहीं। तो पहले हम शुरुआत करेंगे इसके प्रोज से कि ये गाड़ी आपको क्यों कंसिडर करनी चाहिए। हाँ, तो अगर आप Freestyle के डिजाइन को देखेंगे तो ये भले ही Figo के प्लेटफॉर्म पे बेस्ड हो, बट फोर्ड ने इसे एक प्रॉपर क्रॉसओवर वाला डिजाइन दिया है। स्पेशली जो इसका फ्रंट डिजाइन है वो इसे एक मस्कुलर लुक प्रोवाइड करता है, जो कि एक क्रॉसओवर के लिए दिखना बहुत जरूरी है, अदरवाइज वो एक नॉर्मल hatchback ही लगेगी। इनफैक्ट इस सेगमेंट की पुरानी जितनी भी क्रॉसओवर्स थी, जैसे हो गई पोलो क्रॉस, इटियोस क्रॉस या फिर आई ट्वेंटी एक्टिव, उनके कहीं ना कहीं डिजाइन को देख के ऐसा नहीं लगता था कि ये प्रॉपर क्रॉसओवर्स है। बट Freestyle में ये चीज आपको नहीं लगेगी। स्पेशली जो आप इसके फ्रंट एंड रियर में स्किड प्लेट देखेंगे वो आपको एक बोल्ड और एसयूवी वाला फील देती है। साथ ही साथ इसमें जो रूफ रेल्स लगे हैं वो भी इसे एक अट्रैक्टिव लुक देते हैं। तो लुक्स की बात मैं आप लोगों पे छोड़ता हूं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको इसका लुक कैसा लगा। गाइस, फोर्ड की कार हो और पावरफुल इंजन का नाम ना आए, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। एंड यहाँ पे भी Freestyle में आपको मिलते हैं टू इंजन ऑप्शंस, जिसमें है एक 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड petrol इंजन जो प्रोड्यूस करता है around 95 bhp of power and 119 newton metres of torque, जो कि एक नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन के हिसाब से काफी अच्छी फिगर्स हैं। बट अगर आप इसे परचेस करने का मन बना ही चुके हैं तो मैं आपको इसका डीजल इंजन ऑप्ट करने का रिकमेंड करूंगा, क्योंकि अगर इसके डीजल इंजन की बात करें तो ये फोर्ड का आइकॉनिक 1.5 लीटर का डीजल इंजन है जो प्रोड्यूस करता है around 99 bhp of power and 250 newton metres of torque. And trust me, ये इंजन अपने सेगमेंट का बेस्ट डीजल इंजन है। मतलब कोई भी और कार इस प्राइस रेंज में फोर्ड के 1.5 लीटर का डीजल इंजन का मुकाबला नहीं कर सकती। एक बार हो सकता था कि Volkswagen का 1.5 लीटर का टीडीआई इंजन मुकाबला कर सकता था इसका, बट करंटली Volkswagen ने भी अब उस इंजन को डिसकंटिन्यू कर दिया है। तो बचा सिर्फ फोर्ड का 1.5 लीटर का टीडीसीआई इंजन, जो कि अपने सेगमेंट में सबसे ज्यादा पावरफुल है। एंड श्योरली आपको अगर ये गाड़ी परचेस करनी है तो आप इसके डीजल वेरिएंट को आंख बंद करके परचेस कर सकते हैं, क्योंकि ये इंजन Freestyle हो या Figo हो, दोनों की ही जान है। गाइस, अब फोर्ड ने Freestyle को एक मस्कुलर एसयूवी लुक तो दे दिया, साथ ही साथ पावरफुल इंजन्स भी दे दिए, बट क्या यही सब चीजें काफी हैं एक क्रॉसओवर को hatchback से अलग बनाने के लिए? नो। अगर ग्राउंड क्लियरेंस ही ज्यादा नहीं है तो किस बात की क्रॉसओवर? एंड फोर्ड ने यहाँ पे उस चीज का भी काफी ज्यादा ध्यान रखा है, क्योंकि Freestyle में आपको मिलता है 190 मिलीमीटर्स का ground clearance, which is really amazing. अब आपके पास ऑलमोस्ट सब चीजें हैं, पावरफुल इंजन भी है, मस्कुलर लुक भी है और ग्राउंड क्लियरेंस भी ज्यादा है। अब आप इससे थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग भी कर सकते हैं एंड आपको रफ रोड्स में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, चाहे आप इसे हिल्स में टेरेंस पे ले जाइए या फिर सिटी में भी पॉट होल्स के ऊपर से ले जाइए, आपको जो इसमें 190 मिलीमीटर्स का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है उसकी वजह से आपको ऐसी जगह पे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। गाइस, सेफ्टी में इसमें आपको मिलते हैं 2 air bags, ABS, EBD, speed sensing auto door lock, high speed alert system, anti theft alarm, seat belt warning alarm. इसके अलावा side impact beam and front impact beam इसे और ज्यादा रॉबस्ट कार बना देती है। एंड ये सब फीचर्स आपको इसके बेस वेरिएंट से ही आने शुरू हो जाते हैं, तो इनके लिए आपको टॉप वेरिएंट लेने की कोई जरूरत नहीं। पर पर्सनली गाइज मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप इसको लेने का मन बना ही चुके हैं तो आप इसका एटलीस्ट टाइटेनियम वेरिएंट तो जरूर ऑप्ट करें, मतलब कि टाइटेनियम या फिर उसके ऊपर के वेरिएंट्स। उसका रीजन ये है कि इसके टाइटेनियम वेरिएंट में आपको और भी ज्यादा सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं, जैसे vehicle stability control and traction control, जो कि मेरे अकॉर्डिंग काफी इंपॉर्टेंट सेफ्टी फीचर्स में से एक है। एक बार को चलो ट्रैक्शन कंट्रोल नहीं भी मिलता तो व्हीकल स्टेबिलिटी कंट्रोल स्टिल एक काफी इंपॉर्टेंट फीचर बन जाता है क्रॉसओवर जैसी कार्स के लिए, जिनका ग्राउंड क्लियरेंस ज्यादा होता है। क्योंकि क्या होता है कि ग्राउंड क्लियरेंस जब ज्यादा होता है ना तो गाड़ी की सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है ना, वो भी थोड़ी ऊपर हो जाती है, जिस वजह से मुझे लगता है कि at least vehicle stability control आपको लेना ही चाहिए इस गाड़ी में, जो कि आपको इसके टाइटेनियम वेरिएंट में मिलेगा, चाहे वो titanium diesel हो या फिर चाहे titanium petrol. इसके साथ अगर आप इतने में भी खुश नहीं है तो आप इसकी सेफ्टी को और भी ज्यादा एनहेंस करने के लिए इसका titanium plus वाला वेरिएंट भी ऑप्ट कर सकते हैं, क्योंकि फोर्ड ने titanium plus वाले वेरिएंट में सिक्स एयरबैग्स के ऑप्शन प्रोवाइड किए हैं, जो कि डेफिनेटली सेफ्टी के हिसाब से इसे एक अच्छी कार बना देते हैं। एंड साथ ही साथ फोर्ड है तो अच्छी बिल्ड क्वालिटी की भी आपको कोई ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये थे इसके सेफ्टी फीचर्स। अगर हम बात कर लें इसके अदर फीचर्स की, तो आपको टाइटेनियम वेरिएंट में मिलते हैं automatic climate control, adjustable steering wheel, engine start stop button, keyless entry, driver seat height adjustment, touch screen infotainment system, charcoal black interior, full folding rear seat, front and rear headrest, GPS navigation, steering mounted audio controls, exterior पे alloy wheels of 15 inches, rear window washer, rear defogger, exterior पे रियर स्पॉइलर एंड ओआरवीएम पे टर्न इंडिकेटर्स जैसे फीचर्स, जो इसके टाइटेनियम वेरिएंट को एक वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट बना देते हैं। अगर इसके ride handling and seat comfort की बात करें तो ये दोनों क्वालिटीज फोर्ड की हर कार में आपको देखने को मिलेगी, चाहे वो Figo हो, एकोस्पोर्ट हो या फिर Freestyle भी। ये कार्स दूसरी कार्स के लिए भी हमेशा ड्राइविंग डायनेमिक्स में एक बेंचमार्क सेट कर देती है। एंड वैसे तो Freestyle का अभी करेंटली कोई डायरेक्ट राइवल नहीं है, बट अगर हम इसके hatchback वर्जन Figo की भी बात करें तो इसके ड्राइविंग डायनेमिक्स अपने सेगमेंट में बेस्ट इन क्लास हैं। चाहे बात कर ली जाए इन दोनों के एक्सीलेंट स्टीयरिंग फीडबैक की या फिर इनके ओवरऑल स्टेबिलिटी की, with almost zero percent body roll. And साथ ही साथ आपको Freestyle में राइड कंफर्ट भी काफी शानदार मिलता है, मतलब कि आपको इसे ड्राइव करने में काफी ज्यादा मजा आएगा। एंड तब आप समझ जाएंगे कि क्यों इसे एक ड्राइवर्स कार कहा जाता है। सो गाइज ये थे इसके कुछ प्रोज। एंड अब आपको ये ना लगे कि मैं आपको इसकी बस तारीफ ही किए जा रहा हूं, इस वजह से अब हम बात करेंगे इसके कॉन्स के बारे में कि मतलब किन किन लोगों को ये गाड़ी कंसिडर नहीं करनी चाहिए। सो गाइज अब तक आपने जितने भी प्रोज सुने, आप एक चीज समझ गए होंगे कि ये गाड़ी एक परफेक्ट ड्राइवर्स कार है। एंड ये चीज आपको इसके रियर सीट स्पेस को देख के भी पता लग जाएगी कि क्यों इसे एक परफेक्ट ड्राइवर कार ही कहा जाता है, क्योंकि इसका जो रियर सीट स्पेस है वो इतना ज्यादा अच्छा नहीं है जितना कि आपको इस प्राइस रेंज में दूसरी कार्स में देखने को मिल जाएगा। इसलिए अगर आप उन लोगों में से हैं जो इस प्राइस रेंज में एक ऐसी कार चाहते हैं जिसमें आपको रियर सीट में काफी ज्यादा अच्छा लेग रूम मिले, काफी ज्यादा अच्छा शोल्डर रूम मिले, तो Freestyle शायद आपके लिए नहीं बनी है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आप सिर्फ रियर सीट कंफर्ट के लिए एक कार ढूंढ रहे हैं तो आप Freestyle को देखने में अपना टाइम वेस्ट ना करें, क्योंकि आपको इसके रियर सीट में इतना ज्यादा स्पेस नहीं मिलेगा जितना कि आपको इस प्राइस रेंज में दूसरी कार्स में मिल जाता है। एंड ये इसका एक मेजर कॉन भी आप कह सकते हैं। इसका जो दूसरा मेजर कॉन है वो है इसमें no automatic transmission. Freestyle में करंटली आपको कोई भी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन नहीं मिलता, आपको सिर्फ इसमें फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन ही मिलता है। तो अगर आप उन लोगों में से हैं जो सर्च कर रहे हैं एक ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वाली कार, तो फिर तो मतलब बात ही खत्म हो गई, क्योंकि आपको इसमें ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन नहीं मिलता, सिर्फ मैनुअली ट्रांसमिशन मिलता है। तो ऑटोमेटिक लवर्स के लिए ये गाड़ी नहीं बनी है। हाउएवर अगर आप एक ट्रू कार एंथुजियास्ट हैं तो आप समझ जाएंगे कि क्यों इस गाड़ी को ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन की जरूरत नहीं है।
तीसरा जो कॉन है वो हो सकता है कुछ लोगों के लिए कॉन हो या फिर कुछ लोगों के लिए ना हो। जैसे मेरे लिए वो एक कॉन नहीं है, बट क्योंकि आप कहीं ये ना बोले कि मैं यहाँ पे बायस एनालिसिस कर रहा हूँ, इस वजह से मैं आपको इसके इस वाले कॉन के बारे में भी बताऊंगा, जो है इसमें कुछ फीचर्स का मिसिंग होना। जैसे कि आपको इसमें रियर एसी वेंट्स नहीं मिलते हैं, क्रूज कंट्रोल आपको इसमें नहीं मिलता, एंड साथ ही साथ आपको इसके एक्सटीरियर में फ्रंट में projector headlamps with LED DRLs का ऑप्शन भी नहीं मिलता, जो कि कुछ लोगों के लिए हो सकता है कौन हो एंड कुछ लोगों को हो सकता है इससे कोई फर्क ही ना पड़े। जैसे कि आप मेरी माने तो रियर एसी वेंट्स का ऑप्शन सिर्फ उन्हीं कार्स को चाहिए जिनका व्हील बेस काफी ज्यादा लंबा होता है, जैसे हो गई mid size sedans like Maruti Suzuki Ciaz या फिर होंडा सिटी टाइप की कार्स को रियर एसी वेंट्स की जरूरत पड़ती है। बट I don't think कि रियर एसी वेंट्स एक hatchback में होना जरूरी है। रियर एसी वेंट वैसे भी क्या करता है, वो सिर्फ एक वेंट होता है जो आपके एयर आउटलेट्स को डिवाइड कर देता है, तो I don't think कि उससे कोई ज्यादा फर्क पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल करंटली मेरे पास 2015 पोलो है जिसमें आपको रियर एसी वेंट्स का ऑप्शन नहीं मिलता, एंड अब जो पोलो आ रही है उसमें रियर एसी वेंट्स का ऑप्शन मिलता है। बट अगर आप पुरानी पोलो में भी बैठेंगे तो आप ऑब्जर्व करेंगे कि रियर एसी वेंट्स की तो जरूरत ही नहीं है, दो से तीन मिनट के अंदर ही पूरी गाड़ी कूल हो जाएगी, क्योंकि हैचबैक्स जो होती हैं उनका एरिया जनरली कम होता है। बट स्टिल कुछ लोगों के हिसाब से Freestyle का ये एक कॉन है कि इसमें रियर एसी वेंट नहीं मिलता, तो मैंने आपको ये भी बता दिया है। सो गाइज अगर आप मुझसे पूछेंगे तो आपको मैं इसका टाइटेनियम वेरिएंट लेने का रिकमेंड करूंगा, क्योंकि उसमें आपको मिल जाते हैं ऑलमोस्ट सारे फीचर्स एंड ये टाइटेनियम वेरिएंट आपको petrol में भी अवेलेबल है एंड सेम यही टाइटेनियम वेरिएंट आपको डीजल में भी मैं रिकमेंड करूंगा। हाउएवर अगर आप अपनी सेफ्टी थोड़ी और बढ़ाना चाहते हैं तो आपको मैं इसका titanium plus वेरिएंट लेने का रिकमेंड करूंगा, क्योंकि उसमें आपको मिल जाता है सिक्स एयरबैग्स का ऑप्शन। तो ये थे Freestyle के कुछ Pros and cons, जिसके बेस पे आप अपनी प्रायोरिटीज के अकॉर्डिंगली डिसाइड कर सकते हैं कि ये गाड़ी आपके लिए परफेक्ट चॉइस है या फिर नहीं। तो आप मुझे नीचे दिए कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप ये गाड़ी कंसीडर करेंगे या फिर नहीं, करेंगे तो क्यों करेंगे, नहीं करेंगे तो क्यों नहीं करेंगे। एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो please hit the like button.